C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई, भाग एक।
सफ़ा नंबर चौवन, सबक नौ, चाँद का बच्चा। वो देखो वो निकला चाँद, अम्मा तुमने देखा चाँद? ये भी क्या बच्चा है अम्मा, छोटा सा मुन्ना सा चाँद। इतना दुबला इतना पतला, कब होता है ऐसा चाँद? अम्मा उस दिन जो निकला था वो था गोल बड़ा सा चाँद। बादल से हंस हंस कर उस दिन कैसा खेल रहा था चाँद। छुप जाता था निकल आता था, करता था ये तमाशा चाँद। अपने बच्चे को भेजा है, घर में बैठा होगा चाँद। ये भी एक दिन बन जाएगा अच्छा गोल बड़ा सा चाँद। अच्छा अम्मा, कल क्यों तुमने मुझको कहा था मेरा चाँद?
अफसर मेरठी। सफ़ा नंबर पचपन। असातिज़ा के लिए हिदायात। इस नज़्म के ज़रिए बच्चों को नून गुन्ना सिखाना है। जमात में नज़्म बार बार सुनाई जाए और फिर बच्चों से पूछा जाए कि ऐसे अल्फाज बताएँ जिनमें नून की हल्की आवाज़ आती हो। बच्चे माँ और चाँद बताएँगे।
उस्ताद इन अल्फाज को तख्ता स्याह पर लिखें और बच्चों को बताएँ कि नून से ही नून गुन्ना बनता है। जिन अल्फाज में नून गुन्ना आता है उसमें नून की हल्की आवाज़ निकलती है। इसी तरह उस्ताद दूसरे अल्फाज भी तख्ता स्याह पर लिखकर बच्चों को नून गुन्ना सिखाएँ, जैसे रंग, गंगा, मांग, दांत, ऊँट, गेंद, तिरंगा, आँख, यहाँ, वहाँ, जहाँ और कहाँ वगैरह। मश्क एक, इन लफ्ज़ों को लिखवाइए। आंधी खाली जगह, आंचल खाली जगह, आँगन खाली जगह, चाँद खाली जगह, कहाँ खाली जगह।
सफ़ा नंबर छप्पन। दो। नीचे दी हुई तस्वीरों के नाम लिखवाइए। अंगूर, खाली जगह। चाँद, खाली जगह। होंठ, खाली जगह। पतंग, खाली जगह। ऊँट, खाली जगह। दांत, खाली जगह। सांप, खाली जगह। अंडा, खाली जगह। झंडा, खाली जगह।
सफ़ह नंबर सत्तावन। तीन, मेरी टोपी में रंग भरिए।
नीचे एक चाँद की तस्वीर दी हुई है जो टोपी लगाए हुए है। उस टोपी में रंग भरना है। चार, लफ्ज़ पूरा करवाइए और उसे सामने लिखवाइए। अलिफ, ये, खाली जगह, टे, बराबर, खाली जगह। जीम, खाली जगह, गाफ, लाम, बराबर, खाली जगह। गाफ, खाली जगह, बे, दाल, बराबर, खाली जगह। अलिफ मदा, खाली जगह, चे, लाम, बराबर, खाली जगह। मीम, खाली जगह, गाफ, लाम, बराबर, खाली जगह।
सफ़ा नंबर अट्ठावन। पाँच। नीचे दी गई तस्वीरों में जो परिंदे और जानवर हैं, उनकी आवाज़ें निकलवाइए और लिखवाइए। मुर्गा, खाली जगह। कबूतर, खाली जगह। तोता, खाली जगह। बकरी, खाली जगह। गधा, खाली जगह। शेर, खाली जगह। छः। इन लफ्जों को पढ़वाइए। अंग्रेज़ी, उमंग, आँख, बंगाल, मंगल, तिरंगा, गंगा, सुरंग, कंगाल, पतंग, मैं, माँ।
सफ़ह नंबर उनसठ, सात। हिस्सा अलिफ और हिस्सा बे को नज़्म के मुताबिक मिलाकर शेर मुकम्मल करवाइए। अलिफ। अम्मा उस दिन जो निकला था। ये भी क्या बच्चा है अम्मा? वो देखो वो निकला चाँद। इतना दुबला इतना पतला। हिस्सा बे। अम्मा तुमने देखा चाँद। वो था गोल बड़ा सा चाँद। कब होता है ऐसा चाँद? छोटा सा मुन्ना सा चाँद। चाँद तक पहुँचने में मेरी मदद कीजिए। यहाँ एक भूल भुलैया की तस्वीर दी हुई है, जिसके एक सिरे पर रॉकेट है और दूसरे सिरे पर चाँद है। इस भूल भुलैया के ज़रिए ये रॉकेट इस चाँद तक पहुंचाना है।
सफ़ा नंबर साठ। हमजा।
आओ बच्चों खेलें खेल, चलती है अब अपनी रेल। मोहन तुम इंजन बन जाओ, सीटी देकर रेल चलाओ। शीला गार्ड बनो तुम पीछे, लाल हरी झंडी दिखलाओ। छुक छुक करती चलती रेल, दूर बहुत है जाती रेल, मंजिल तक पहुंचाती रेल। इस सफ़ा पर दो तस्वीरें हैं। पहली तस्वीर में कुछ बच्चे खेल रहे हैं। उनमें एक बच्चा जो आगे है, उसके मुँह में एक सीटी है। पीछे जो बच्ची है, उसके हाथ में एक झंडी है। दूसरी तस्वीर एक रेल की है। असातिज़ा के लिए हिदायात। इस नज़्म को जमात में कई बार पढ़ने के बाद बच्चों से मालूम करें कि नज़्म के वो कौन से अल्फाज हैं जिन पर हमज़ा लगा हुआ है। बच्चे आओ, जाओ, चलाओ, दिखाओ कहेंगे। बच्चों को और भी दूसरे अल्फाज बताएँ जिन पर हमज़ा का इस्तेमाल हुआ है।
सफ़ा नंबर इकसठ। मश्क। एक। इन लफ्ज़ों को लिखवाइए। सुनाओ। खाली जगह। आओ। खाली जगह। तिपाई। खाली जगह। दिखलाओ। खाली जगह। चलाओ। खाली जगह। दो। नीचे दिए हुए लफ्ज़ों पर हमज़ा लगवाइए और उन्हें सामने लिखवाइए। आओ, बराबर खाली जगह। जाओ, बराबर खाली जगह। चलाओ, बराबर खाली जगह। दिखलाओ, बराबर खाली जगह। रसोई, बराबर खाली जगह। बनाई, बराबर खाली जगह।
सफ़ा नंबर बासठ। तीन। नीचे दी हुई तस्वीरों के नाम लिखवाइए। रसोई, खाली जगह। तिपाई, खाली जगह। चारपाई, खाली जगह। सत्ताईस, खाली जगह। चार। खाली जगहों को मुनासिब लफ्ज से पुर करवाइए। एक, खाली जगह, खेलें खेल। दो, मोहन तुम इंजन बन खाली जगह। तीन, सीटी देकर रेल खाली जगह। चार, लाल हरी झंडी खाली जगह।
मेरा रास्ता तलाश कीजिए। शहद की एक मक्खी है जिसे उसका रास्ता दिखाइए।
सफ़ा नंबर तिरसठ। पाँच। मिसाल के मुताबिक नीचे दिए हुए लफ्ज़ों को बदल कर लिखवाइए। मिसाल, आओ, आइए, बनाओ, खाली जगह, सुनाओ, खाली जगह, जाओ, खाली जगह, पाओ, खाली जगह, बताओ, खाली जगह। छः, टाई की तस्वीर बनाकर उसमें रंग भरवाइए। नीचे एक खाली जगह दी हुई है जिसमें टाई की तस्वीर बनानी है।
सफ़ा नंबर चौसठ। जज्म। हमारा मुल्क हिंदुस्तान है। हर साल पंद्रह अगस्त को हम आज़ादी का जश्न मनाते हैं। यहाँ का मौसम कभी बहुत सर्द होता है और कभी बहुत गर्म। गर्मी के दिनों में हम बर्फ़ भी इस्तेमाल करते हैं। यहाँ तरह-तरह के दरख्त पाए जाते हैं। जंगल को दश्त और हाथ को दस्त कहते हैं। रेगिस्तान को दश्त और हाथ को दस्त कहते हैं। आज सर में हल्का-हल्का दर्द है। खर्च एहतियात से करो। अच्छे दोस्त मुश्किल से मिलते हैं। वक्त का सही इस्तेमाल करो। यहाँ एक स्कूल की तस्वीर है जिसमें कुछ बच्चे तिरंगा झंडा लिए दिखाए गए हैं। सफ़ा नंबर पैंसठ। असातिज़ा के लिए हिदायात। असातिज़ा पहले तलबा के सामने इन जुमलों की बुलंद ख्वानी करें। इन जुमलों की बुलंद ख्वानी करेंगे जिन लफ्ज़ों में जज़्म इस्तेमाल हुआ है, उन्हें तख्ते स्याह पर नुमायाँ तौर पर लिखेंगे।
जिस हर्फ पर जज़्म इस्तेमाल हुआ है उसकी वजाहत करेंगे।
जज़्म की अलामत बताएँगे। अगर बग़ैर जज़्म के लफ्ज़ को पढ़ेंगे तो उसका तलफ़्फ़ुज़ गलत होगा। इस बात की वजाहत करनी है।
असातिज़ा को ये बात मालूम होनी चाहिए कि जज़्म की अलामत उस वक्त इस्तेमाल की जाती है जब किसी लफ्ज़ में मसमती आवाज़ें किसी मसूती आवाज़ के एक साथ बोली जाती हैं, जैसे बर्फ़, सख्त, गर्द, सब्र, ज़र्द, सुर्ख वगैरह। अगर अलामत का इस्तेमाल ना किया जाए तो उन लफ्ज़ों को बर्फ़, सख्त, गरद, सबर, ज़रद, सुरख वगैरह पढ़े जाने का इम्कान है, जो कि गलत तलफ़्फ़ुज़ होगा।
झंडे में रंग भरवाइए। नीचे तस्वीर में हिंदुस्तान का झंडा है, जिसमें सही रंग भरना है।
सफ़ा नंबर छियासठ। मश्क। एक। दिए गए लफ्ज़ों में जिस हर्फ पर जज़्म की अलामत है, उसे सामने लिखवाइए। मिसाल, जर्द। खाली जगह, रे, खाली जगह। अब्र, खाली जगह। तख्त, खाली जगह। दुरुस्त, खाली जगह। दोस्त, खाली जगह। पर्स, खाली जगह। दरख्त, खाली जगह। दो, नीचे दिए हुए लफ्ज़ों पर जज़्म लगवाइए। दरख्त, परस, मुरग, अबर, गरम, तखत, ज़रद, नरस, चरच, खरच।
सफ़ह नंबर सड़सठ। तीन, हुरूफ को मिलाकर लफ्ज़ लिखवाइए और सही हर्फ पर जज़्म का निशान बनवाइए। एक, जीम, शीन, नून बराबर खाली जगह। दो, दाल, रे, दाल बराबर खाली जगह। तीन, सीन, बे, जे बराबर खाली जगह। चार, चे, सीन, ते, ये बराबर खाली जगह। पाँच, दाल, रे, खे, ते बराबर खाली जगह। छः, दाल, वाव, सीन, ते बराबर खाली जगह। सात, सीन, सीन, ते, ये बराबर खाली जगह। चार, तस्वीर में रंग भरवाइए। यहाँ जो तस्वीर दी हुई है उसमें बराबर में दी गई तस्वीर के मुताबिक रंग भरना है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की उर्दू की ध्वनि पाठ्य पुस्तक शहनाई भाग एक। वाचन स्वर उज़मा जमाल जाफरी और असर नवाज़ उस्मानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वनियांकन विकास सांगवान। निर्माण सहायक मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.